फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल baisaa kitchen hindi में। और फ्रेंड्स जैसा कि आपको दिख रहा है, मैं बना रही हूँ लौकी और चने की दाल की सब्जी। तो लौकी को देखिए मैंने कटिंग कर लिया है, ढाई सौ ग्राम लौकी ली थी, धो के इस तरह से पानी में कटिंग करके रख दिया है। साथ ही चने की दाल जो है दो से तीन घंटे के लिए मैंने इस तरह से पानी में भिगो दी थी। और चने की दाल जो हमारी है बिल्कुल फूल चुकी है। और लौकी को अगर आप पानी में कटिंग करके रखते हैं तो बिल्कुल भी काली नहीं पड़ेगी आपकी लौकी। और चने की दाल को भी आप दो से तीन घंटे पहले ज़रूर भिगो दें। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे। इसमें एक छोटा चम्मच तेल का ऐड करा है, जो छोटा वाला चमचा होता है हमारा फ्राई करने वाला, वो तेल ऐड किया है। साथ ही ऐड करेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच जीरा, और जीरे में लगने देंगे तड़का। मैं जीरे का यूज़ कर रही हूँ, अगर आप राई ऐड करें तो राई भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे ऐड कर देंगे इसमें लहसुन और अदरक का कुटा हुआ एक बड़ा चम्मच पेस्ट। और मैंने अदरक के साथ ही लहसुन कूट लिया था छोटे वाले मामदस्ते में। तो यहाँ पे लहसुन को भी कर लेंगे फ्राई। और लहसुन जैसा कि आपको पता है मैं मेरी हर रेसिपी के अंदर पहले ही फ्राई करती हूँ। साथ ही दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर दी है और हरी मिर्ची को भी कर लेंगे हल्का सा फ्राई। साथ ऐड कर देंगे दो बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को भी कर लेंगे फ्राई। तो जैसा कि आपको दिख रहा है जो गोल्डन कलर हो चुका है लहसुन का, तो इतना ही फ्राई करना होता है। तो लहसुन की जो कच्चेपन की स्मेल होती है वो सब्जी में बिल्कुल भी नहीं आती है अगर आप इसको पहले फ्राई करेंगे और इस तरह से फ्राई करते हैं तो। यहाँ पे ऐड कर देंगे लौकी पानी में से निकाल के, और लौकी ऐड करने के बाद में साथ ही इसके अंदर ऐड कर देंगे हम चने की दाल जो हमने भिगो के रखी थी। और एक से दो बार इसको पानी में अच्छे से मैंने भिगोने के बाद धो लिया था। तो यहाँ पे चने की दाल भी ऐड कर दी है मैंने। और एक बार अगर आप भिगो लेते हैं चने की दाल को तो दो तीन बार इसको धो लें। और यहाँ पे देखिए धोने के बाद इस तरह से मिला लिया है मैंने इनको अच्छे से। और चने की दाल मैंने करीब ली है सौ से डेढ़ सौ ग्राम, लौकी लिए ढाई सौ ग्राम, और इस तरह से इसको मिला लेंगे। और चने की दाल के साथ में laukisabji बहुत टेस्टी बनती है खाने में। एक बार आप फ्रेंड्स इसको घर पे ट्राई ज़रूर करें। और यहाँ पे ऐड करेंगे इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, इस तरह से बारीक कटिंग कर लिया मैंने उनको। और टमाटर आपको इसी टाइम पे इसमें ऐड करने हैं क्योंकि हमें सब्ज़ी बिल्कुल पकानी है। तो टमाटर, लौकी और चने की दाल तीनों को मिक्स करके पकाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से। और टमाटर को भी मिला लेंगे अच्छे से इसमें। तो बिल्कुल बारीक कटिंग टमाटर करें आप, आप चाहें तो उसको मिक्सी में के अंदर भी ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल बारीक कटिंग करके ऐड कर दिया है इसमें। साथ ही इसके अंदर ऐड करेंगे आप सूखे मसाले, तो एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। यहाँ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। और साथ ही ऐड कर देंगे इसमें हल्दी, वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे हल्दी ऐड कर दी है। और यहाँ ऐड करेंगे अब इसके अंदर नमक। तो मैं यहाँ पे नमक ले रही हूँ एक छोटा चम्मच, और आप ले सकते हैं स्वाद के अनुसार। जैसा कि आप देख सकते हैं नमक ऐड कर दिया है मैंने इसके अंदर। और अभी सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे इसके अंदर एक बार। तो यहाँ पे देखिए आप इस तरह से laukisabji बनाते हैं तो लौकी, चने की दाल और टमाटर सब मिक्स करके, मसाले मिक्स करके, पानी ऐड करके इसको पकाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे देखिए सारे मसाले मैंने मिला लिए इसके अंदर और चने की दाल लौकी सब अलग से दिख रही है, टमाटर भी दिख रहे हैं और टमाटर आप इसमें ज़्यादा ऐड करें तो यहाँ पे देखिए टमाटर सब मिक्स कर लिए हैं। तो यहाँ पानी ऐड करेंगे इसमें ढाई सौ एम एल। तो यहाँ पे देखिए एक मग्गी के अंदर ढाई सौ एम एल पानी लिया था करीब, मैंने उसमें ऐड कर दिया है और एक बार पानी के अंदर भी सब्ज़ी को अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे देखिए इस तरह से मिलाने के बाद में आप इसको ढक्कन लगा के रख दें और बिल्कुल आपको ढक्कन लगा के कम से कम इसको 10 मिनट के लिए रखना है, क्योंकि अभी लौकी चने की दाल पकना बाकी है। तो 10 मिनट के लिए इसी तरह से ढक्कन लगा के रख देंगे हम। इसकी गैस की जो फ्लेम है हमें वो हाई पे नहीं रखना है, आपको रखना है मीडियम लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे मीडियम लो फ्लेम पे रख दिया था, 10 मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं एक बार। और यहाँ पे देखिए पानी जो हमने इसमें ऐड किया था वो काफ़ी कम हो चुका है और टमाटर भी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं। चने की दाल और लौकी है वो भी अच्छे से इसमें पक चुकी है। तो एक बार इस तरह से इसको टमाटर हैं जिसको इस तरह से क्रश कर लेते हैं, फोड़ लेते हैं इसके अंदर। तो अगर आप कटिंग करके बनाते हैं, मिक्सी नहीं है आपके पास में, तो आप इस तरह से बाद में देखिए टमाटर को है मैं इस तरह से फोड़ रही हूँ, इसके अंदर इस तरह दबा रही हूँ। तो हल्के से क्या टमाटर बॉईल हो जाते हैं, उसके बाद में आप इस तरह से करते हैं तो बिल्कुल मेल्ट हो जाएंगे टमाटर आपके सब्जी के अंदर, बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे अलग से। और मिक्सी है तो आप मिक्सी के अंदर इसको ग्राइंड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इस तरह से यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने मिला लिया इसको। तो यहाँ ऐड करेंगे इसके अंदर अब हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ ऐड कर दिया मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक बार धनिया को भी मिला लेंगे इसके अंदर इस तरह से। और सब्जी के अंदर आप इस तरह से पानी ऐड करें, इतना ही पानी होना चाहिए सब्जी के अंदर। ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो सब्जी में बिल्कुल स्वाद नहीं आएगा। और यहाँ पे एक बार मिला लिया मैंने धनिया को भी अच्छे से इसके अंदर। और लौकी और चने की दाल सब्जी मेरी मम्मी बहुत टेस्टी बनाती थी और मेरी मम्मा के हाथ की तो मुझे सारी सब्जी बहुत अच्छी लगती है। मम्मा तो बिल्कुल भी जिस टाइम पे इतने मसाले नहीं ऐड करती थी, जो सिलबट्टे पे मसाले पीसते थे वही ऐड करती थी, सूखी साबुत मिर्ची, साबुत नमक, तो बहुत टेस्टी लगती थी सब्जी उस टाइम में। मगर आज सब्जी बनाते हैं तो इतना टेस्ट नहीं आता है। तो यहाँ ढक्कन लगा देंगे सिर्फ़ और सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। और दो से तीन मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा देंगे एक बार। तो देखिए तेल सेपरेट हो चुका है इसके अंदर, जिस तरह से आपको बब्बल दिख रहे हैं और साइड में तेल दिख रहा है। और बिल्कुल यहाँ पे पानी हो गया इसके अंदर कम, हल्का सा पानी है इसके अंदर बिल्कुल। तो यहाँ पे ये देखिए हमारे जो लौकी चने की दाल की सब्जी बन के है तैयार, बहुत स्वादिष्ट खाने में लगेगी टेस्टी। तो एक बार आप ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स घर पे। तो यहाँ पे गैस कर देते हैं बंद। मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट रेसिपी में। और आपको कमेंट्स कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि आपको मेरी रेसिपी।